नमस्कार, शाम छह बजे बड़ी खबर में पहले चर्चा करेंगे सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट की। ये वो सेतु है जिसे बनाने के लिए उन्नीस सौ सत्तानवे में विचार किया गया, लेकिन 2 जुलाई 2005 में मुहर लगी। इसे दक्षिण भारत के छोर में श्रीलंका और भारत में एडम्स ब्रिज को तोड़कर और पाक बे को गहरा खोदकर बनाया जाएगा। इसे बनाने के लिए कई कारण हैं। इस इलाके में गहराई कहीं तीन फीट तो कहीं तीस फीट है। शिप्स का गुजरना यहाँ पर मुमकिन नहीं है। ये करीब 30 घंटे सेलिंग टाइम बचाएगा अगर ये बनाया जाता है, लेकिन इसका विरोध आस्था के नाम पर हो रहा है। एक वर्ग का कहना है कि ये राम सेतु है जो भगवान राम ने बनाया था। मामला सुप्रीम कोर्ट गया तो कोर्ट ने पूछा क्या कोई ऑल्टरनेट रूट बन सकता है। सरकार ने आर के पचौरी कमेटी बनाई तो कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में आज कह दिया है कि राम सेतु काटने के अलावा दूसरे विकल्प जनहित में नहीं होंगे। वैकल्पिक निर्माण आर्थिक और पर्यावरण के लिहाज से ठीक नहीं होगा। तो अब सवाल ये है, हम इस सेगमेंट में समझने की कोशिश कर रहे हैं, क्या सेतु समुद्रम प्रोजेक्ट अब ठंडे बस्ते में चला जाएगा? तो आगे बढ़ने से पहले आज की रिपोर्ट पर नजर डालते हैं। राम सेतु को काटने के अलावा कोई रास्ता नहीं है, ये कहना है सेतु समुद्रम विवाद पर बनी आर के पचौरी कमेटी की रिपोर्ट का। केंद्र सरकार ने आज इस कमेटी की सिफारिश को सुप्रीम कोर्ट को बता दिया। हालाँकि खुद सरकार ने इन सिफारिशों को स्वीकार, उस पर फिलहाल उसकी राय साफ नहीं है।
अगर आर के पचौरी कमेटी की चली तो आसमान से समंदर के अंदर दिखने वाली इस कुदरती बनावट को बीच से काटना पड़ेगा। पौराणिक मान्यताओं के आधार पर इसे राम सेतु कहा जाता है, जबकि वैज्ञानिक इसे मूँगे से बनी चट्टानों का समूह बताते हैं। समंदर के अंदर पाक स्ट्रेट के बीच से गुजरने वाली एक कुदरती दीवार जहाजों के आने जाने में बाधा बनती है। लिहाजा अगर किसी जहाज को अरब सागर से बंगाल की खाड़ी जाना हो तो उसे बहत्तर घंटे का समय लगेगा। लेकिन अगर सेतु समुद्रन प्रोजेक्ट तैयार हुआ तो यही सफर आधे समय में तय किया जा सकता है। यही वजह है कि राम सेतु से रास्ता बनाने के लिए सेतु समुद्रन प्रोजेक्ट बना, लेकिन पौराणिक मान्यताओं के आधार पर इस प्रोजेक्ट का विरोध तेज हो गया। अब सुप्रीम कोर्ट के निर्देश पर बनी आर के पचौरी कमेटी का कहना है, राम सेतु को काटने के अलावा दूसरे विकल्प जनहित में ठीक नहीं होंगे। दूसरे विकल्प पैसे और पर्यावरण के लिहाज से महँगे साबित होंगे।
वैकल्पिक रास्ता ढूंढ नहीं पाएँगे जो एनवायरमेंटली पर्यावरण दृष्टि से स्वीकार स्वीकार है तो फिर इस प्रोजेक्ट को रद्द करना चाहिए।
केंद्र सरकार ने आर के पचौरी रिपोर्ट की सिफारिश सुप्रीम कोर्ट को बता दी है, लेकिन खुद इस सिफारिश पर कोई मन नहीं बनाया है। वैसे भी ये मसला धार्मिक लिहाज से काफी संवेदनशील है। फिलहाल मामले की अगली सुनवाई आठ हफ्ते बाद होगी।
सरकार के लिए असमंजस अब इस बात का है कि पचौरी कमेटी की रिपोर्ट अगर स्वीकार नहीं है तो क्या ओरिजिनल साइट पे अपना कोई ओपिनियन कोर्ट के सामने रख पाएँगे और साथ ही इस मसले पर होने वाली राजनीति से भी बचा जा सकता है। नई दिल्ली से रजत केन, NDTV India.
तो हमारे साथ खास पैनल आज मौजूद है इस मसले को समझाने के लिए। जगदम्बिका पाल, सांसद कांग्रेस, अमिताभ सिन्हा, राष्ट्रीय कार्यकारिणी सदस्य बीजेपी, श्री टी आर रामचंद्रन वरिष्ठ पत्रकार हमारे साथ हैं, राधिका रामशेषन वरिष्ठ पत्रकार, पल्लव बागला NDTV के साइंस एडिटर हमारे साथ मौजूद हैं, गोवर्धन झड़पिया हमारे साथ हैं, सदस्य महागुजरात जनता पार्टी गुजरात में भी वो मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे हम। हालांकि हम बीजेपी के संकट पर जब बात करेंगे अगले साढ़े छह बजे तब उनसे ज्यादा बात करेंगे, लेकिन फिलहाल सबसे पहले मिस्टर रामचंद्रन आपके पास आऊंगे, आपसे समझना चाहूंगी इस समय जो आज आर के पचौरी कमेटी की रिपोर्ट सरकार ने कोर्ट में रख दी है, वाकई कैसे देखें इसे?
देखिए, ये बड़ा सेंसिटिव इश्यू है और हम सबको मालूम है कि तमिलनाडु में कैसे टेम्पर्स बढ़ जाती हैं जब इसके ऊपर बात करते हैं। और ज़्यादातर हिंदू सेंटिमेंट ऐसे है कि वो राम सेतु कहलाता है, वो डायरेक्ट आई पे ना नज़र आए पर आ, समुद्र के नीचे से वो ज़रूर ऊपर से आप देखें स्काई से या स्पेस से तो आपको नज़र आता है, एटलीस्ट उसका शैडो ज़रूर नज़र आता है। अब जैसे आपने कुछ देर बताया कि अगर आपको ईस्टर्न India की तरफ जाना पड़ेगा तो आप श्रीलंका का पूरा लंबा चक्कर काट के जाएंगे, ना ही कि आप पाक स्ट्रेट से कट करें तो आपको न, रास्ता नज़दीक बन जाता है।
बहत्तर घंटे का जी।
पर वहाँ पर आप क्या करेंगे, वहाँ पर गहराई बिल्कुल नहीं है। अब उसके लिए प्रपोजल ये था कि आप एक डीप ड्रेजर के साथ इसको 12 मीटर नीचे देखेंगे, डेप्थ उसकी होगी 30 मीटर उसकी विड्थ होगी और 100 मेरे ख्याल में पैंसठ या 70 किलोमीटर के आसपास वो रास्ता होगा। अब सेंटिमेंट्स इतनी हाई हैं इस पे और ये एक बड़ा रिलीजियस सा मसला उठ के उभर के आया है कि वहाँ पर इस इस प्रपोजल को बिल्कुल नाना किया जा रहा है।
India's number one news app just got even better. Download NDTV's new app, fully optimized for Retina display, full screen view, faster response time, and Sudoku. NDTV's new iPad app. Download now.